ना थकान होनी चाहिए और ना ही हार होनी चाहिए, ना थकान होनी चाहिए ना ही हार होनी चाहिए, हमारी तो बस जीत होनी चाहिए, हमारी तो बस जीत होनी चाहिए, क्योंकि हम जीत के लिए निकले हैं, क्योंकि हम जीत के लिए निकले हैं बच्चों, तो हमारी जीत होनी चाहिए, हमारी जीत होनी चाहिए। तो ऐसी करेंगे मेहनत कि ऐसी करेंगे कि मेहनत कि हार को भी हार से शर्म आनी चाहिए, ऐसी करेंगे कि मेहनत कि हार को भी हार से शर्म आनी चाहिए। ठीक है बच्चों, तो हम मेहनत को आगे बढ़ाते हुए आगे हम आज का टॉपिक लेके आए हैं हेलो एरिनों के निर्माण की विधियां। इससे पहले के लेक्चर वीडियो में हम हेलो एल्केन पढ़ चुके हैं और हेलो एरिनों का नामकरण भी पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। तो आज हम इस टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए हम आपको जैसा कि बता चुके हैं कि हर हर वीडियो लेक्चर में हम topic to topic concept wise, topic to topic concept wise पिछले NEET और JEE में आए हुए pyqs भी सॉल्व कराते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप पेन कॉपी उठा के तैयार हो जाइए और साथ के साथ टॉपिक टू टॉपिक हमारे टॉपिक को क्लियर करने के साथ साथ हम NEET और JEE में आए हुए पिछले pyqs भी सॉल्व करेंगे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे आज का हमारा टॉपिक है हेलो एरिनों के निर्माण की विधियाँ, हेलो एरिनों के निर्माण की विधियाँ, preparation method of haloarenes, ठीक है ना। तो हेलो एरिनों के निर्माण की विधियों में बच्चों पहली विधि आपके है बेंजीन वलय के हैलोजनीकरण से, बेंजीन वलय के हैलोजनीकरण से, by halogenation of benzene ring, ठीक है ना, by halogenation of benzene ring. तो इस अभिक्रिया में होता क्या है कि सबसे पहले यहाँ पे बोल रहा है कि बेंजीन वलय की अभिक्रिया, बेंजीन वलय की अभिक्रिया लुईस अम्ल, लुईस अम्ल होते हैं हमारे पास में F E C L three या A L C L three, ये हम लुईस अम्ल लेते हैं। तो लुईस अम्लों की उपस्थिति में, लुईस अम्लों की उपस्थिति में सी एल टू या बी are to से यानी एक्स टू हो गया आपका, से कराई जाती है तो haloarene प्राप्त होते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो, हमने यहाँ पे क्या लिया, बेंजीन वलय ली। तो बेंजीन वलय की अभिक्रिया किससे करानी है हमको, हैलोजनों से। हैलोजन में जैसे आपने लिया यहाँ पे C L two, C L two यहाँ पे किसकी प्रेजेंस में होगी, लुईस अम्ल। तो लुईस अम्ल में यहाँ पे एनहाइड्रस यानी निर्जल A L C L three, तो निर्जल A L C L three से जब आप अभिक्रिया कराओगे तो यहाँ से हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन होगा, तो हाइड्रोजन यहाँ से हटेगी, तो हाइड्रोजन जब यहाँ से हटेगा तो वहाँ पे जुड़ जाएगा हैलोजन, और हैलोजन जब यहाँ से जुड़ गया तो यहाँ से हाइड्रोजन हट गया तो क्या बाहर निकल गया, एच सी एल। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया आपका chlorobenzene, chlorobenzene haloarene. Clear बच्चों? तो हमारे पास में टॉपिक क्या रहा, Chlorobenzene, haloarene. Clear. अब देखो एमिनो से आगे एरोमेटिक एमिनो की अभिक्रिया नाइट्रस अम्ल से कराने पर क्या प्राप्त होते हैं? बेंजीन डायजोनियम हैलाइड प्राप्त होते हैं। तो देखो एमिनो से हम जो बना रहे हैं तो एमीन क्या होता है बच्चों, सुन लो। यहाँ पे एरोमेटिक एमीन में जैसे आपके पास में यहाँ बेंजीन वाले होती है, बेंजीन रिंग। अब इस बेंजीन वाले पे यहाँ पे एन एच टू जुड़ा हुआ है तो इसको हम बोलते हैं एनिलीन। क्या बोलते हैं बच्चों? एनिलीन, ठीक है। अब एनिलीन की अभिक्रिया आप नाइट्रस अम्ल से करा रहे हो, नाइट्रस अम्ल हमारे पास में N A N O two और एच एक्स का मिश्रण। एच एक्स में सपोज आपने ले लिया यहाँ पे एच सी एल, क्या ले लिया बच्चों? एच सी एल। अब एच सी एल जब आपने ले लिया तो यहाँ पे होगा क्या, देखो सबसे पहले तो देखो आपका यहाँ से ये हटना है हाइड्रोजन इस नाइट्रोजन परमाणु से, और यहाँ से ये हैलोजन, और इस प्रकार से यहाँ पे ब्रेकिंग होनी है बॉन्ड की, ठीक है बच्चों। तो बॉन्ड ब्रेक होगा तो आगे क्या बनेगा, देखो जो यहाँ पे बेंजीन वाले हैं, इस बेंजीन वाले से पहले से जुड़ा हुआ था नाइट्रोजन, अब ये नाइट्रोजन यहाँ पे आता है तो हो गया एन ट्रिपल बॉन्ड एन, आगे भैया सी एल, तो इसको हम बोलते हैं benzene diazonium halide, benzene diazonium azonium halide. Halide में हमारे पास में यहाँ पे क्लोराइड है बच्चों, क्या है? क्लोराइड, तो इसको बोलेंगे बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक तो आपके पास में Na है और क्या है, Cl है, तो क्या बाहर निकला बच्चों? NaCl। और चार हाइड्रोजन के यहाँ पे आप दो ऑक्सीजन लेके जाओगे, देखो दो हाइड्रोजन ये रहा और दो हाइड्रोजन ये रहा, बचा दो ऑक्सीजन, तो क्या बाहर निकल जाएगा बच्चों? टू एच टू ओ, ठीक है ना, टू एच टू ओ। अब ये जो बन चुका है आपका बेंजीन डाइएजोनियम हैलाइड, अब ये जो बेंजीन डाइएजोनियम हैलाइड बन चुका है, इस बेंजीन डाइएजोनियम हैलाइड से आप दो विधियों के द्वारा, कितनी विधियों के द्वारा, दो विधियों के द्वारा आप इससे प्राप्त कर सकते हो haloarene. तो पहली विधि जो है हमारे पास में सैंडमेयर अभिक्रिया, जिसको हम बोलते हैं नेम रिएक्शन, नाम वाली अभिक्रिया, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है बच्चों ये। तो होना क्या है, हमें यहाँ पे लेना है क्या, बेंजीन डाइजोनियम हैलाइडों की अभिक्रिया क्यूप्रस हैलाइड। तो क्यूप्रस हैलाइड यहाँ पे C U two X two, अब यहाँ पे जैसे मान लो क्यूप्रस क्लोराइड लेना है तो C U two C L two हो जाएगा, और क्यूप्रस ब्रोमाइड लेना है तो C U two B R two हो जाएगा। की प्रेजेंस में, की उपस्थिति में एच एक्स से कराने पर, एच एक्स से कराने पर haloarene प्राप्त होते हैं। यानी हमें लेना है यहाँ पे क्या, हमने यहाँ पे ले लिया बेंजीन डायजोनियम हैलाइड। अब इस बेंजीन डायजोनियम हैलाइड की अभिक्रिया हमें किससे करानी है? एच एक्स से। एच एक्स में आपने ले लिया यहाँ पे एच सी एल सपोज, हमें किसकी प्रेजेंस रखनी है? C U two C L two, ठीक है ना। अब यहाँ पे सी एल माइनस क्या चीज़ है? नाभिक स्नेही है। ये नाभिक स्नेही यहाँ से किसको उठाएगा? इस डाई जो समूह को यहाँ से रिप्लेस कर देगा, हटा देगा यहाँ से। तो डाई जो समूह यहाँ से हट गया, उसकी जगह हमारे पास में नाभिक स्नेही कौन आ गया? क्लोरो। तो क्लोरो यहाँ पे आ गया था क्लोरोबेंजीन, और ये डाई जो समूह यहाँ से हटा तो क्या बना? एन टू प्लस ये हाइड्रोजन और ये सी एल क्या बाहर निकल जाएगा? एच सी एल। तो ये हो गई आपकी सैंडमेयर अभिक्रिया। कौन सी हो गई? सैंडमेयर अभिक्रिया। और इसी अभिक्रिया से यदि आपको आयोडोबेंजीन बनाना है, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। हाँ, हम हट जाते साइड में। अब देखो, इसी से आपको आयोडोबेंजीन यदि बनाना है तो उसके लिए आपको क्यूप्रस हैलाइड का रिक्वायर्ड नहीं होगा, उसके लिए आप डायरेक्ट अभिक्रिया करा सकते हो। कैसे कराएंगे डायरेक्ट अभिक्रिया? देखो, तो उसके लिए डायरेक्ट अभिक्रिया करा सकते हो आप। यानी आपको यहाँ पे सैंडमेयर के लिए आपको जैसे आप लेते हो यहाँ पे benzene diazonium halide N two C L, इस एन टू सी एल का रिएक्शन आपको कराना किससे? के आई से, पोटेशियम आयोडाइड से। इसके लिए आपको रिक्वायर्ड नहीं है क्यूप्रस हैलाइड की, ये डायरेक्ट क्या करेगा यहाँ पे आयोडीन, आयोडीन डाइजो समूह को यहाँ से रिप्लेस कर देगा बच्चों, हटा देगा, बोला हट जाए यहाँ से, अब हम आ चुके हैं। तो iodobenzene plus K C L plus N two, ठीक है ना। तो क्या प्राप्त हो चुका आपका? आयोडोबेंजीन। इसी की एक अभिक्रिया होती है गाटरमान अभिक्रिया बच्चों। क्या होती है? गाटरमान। तो गाटरमान अभिक्रिया और सैंडमेयर अभिक्रिया में डिफरेंस क्या है? ये भी नेम रिएक्शन है। डिफरेंस ये है कि यहाँ पे जो क्यूप्रस हैलाइड की जगह हम यहाँ पे लेते हैं copper dust, copper dust, copper powder, copper चूर्ण लेते हैं। यानी अभिक्रिया कैसे होनी है? होना वही आपके वहाँ पे लेना क्या हमको बेंजीन डायजोनियम हैलाइड लेना है। इस बेंजीन डायजोनियम हैलाइड यानी इस क्लोराइड की अभिक्रिया आपको करानी वही एच एक्स से है। जैसे मान लो कि एच एक्स ले लिया आपने, किसकी प्रेजेंस रखनी है आपको? कॉपर डस्ट, कॉपर पाउडर। तो यहाँ पे ये सी एल माइनस नाभिक नहीं है, तो नाभिक नहीं यहाँ से डायजो समूह को यहाँ से रिप्लेस कर देगा, हटा देगा, हटा देगा तो क्या बन जाएगा आपका? haloarene. क्या बन जाएगा बच्चों? haloarene. तो आपका बन चुका है यहाँ पे haloarene और बाहर निकल गया आपका क्या है? एन टू, और बाहर निकल गया आपका एच सी एल, ठीक है ना। तो गाटरमान और सैंडमेयर अभिक्रिया में डिफरेंस क्या रहा? यहाँ पे हम लेते हैं कॉपर डस्ट, ठीक है ना, और वहाँ पे हम क्या लेते थे? Cuprous halide. अब देखो आपके NEET 2022 में आया हुआ प्रश्न, ठीक है ना? NEET 2022 में आया हुआ प्रश्न हम सॉल्व करेंगे, साथ में JEE वाला प्रश्न भी सॉल्व करेंगे इसके बाद। तो प्रश्न क्या था कि क्लोरोबेंजीन को संश्लेषित करने के लिए NEET 2022 में आया हुआ प्रश्न है। प्रश्न क्या है कि क्लोरोबेंजीन को, ब्लैक से लिख देता हूं, क्लोरोबेंजीन को क्लोरोबेंजीन को संश्लेषित करने के लिए कौन अधिक उपयुक्त है, उपयुक्त है। तो हमें उपयुक्तता बताने की इसमें कौन ज़्यादा उपयुक्त है। तो क्लोरोबेंजीन निर्माण के लिए हमने दो तीन विधियां, दो तीन विधियां हम यहाँ पे पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है नंबर एक, ए ऑप्शन हमारे पास में दिया हुआ है phenol comma N A N O two comma H C L और सी you C L, तो ये ऑप्शन भी नहीं है। बी ऑप्शन हमको दे रखा है वहाँ पे benzene plus H C L, benzene plus H C L, और सी ऑप्शन हमको दे रखा है वहाँ पे aniline plus H C L, aniline plus H C L plus गरम। और डी ऑप्शन हमको दे रखा है यहाँ पे, क्या दे रखा है, बेंजीन, बेंजीन तो आप जानते हो बच्चों ऐसी होती है, benzene plus C L two plus निर्जल A L C L three. तो बच्चों हमको मालूम है जब हम benzene plus C L two plus निर्जल A L C L three लेते हैं तो हमने निर्माण की पहली विधि आज करवाई थी आपको क्या, haloareneneeto से। किससे, haloareneneeto से। तो haloareneneeto से हमने निर्माण किया था लुईस अम्लों की प्रेजेंस में, तो क्या बनता है, क्लोरोबेंजीन प्लस बाहर क्या निकल जाता है, एच सी एल। तो हमारे लिए राइट ऑप्शन क्या रहेगा, डी। ठीक है ना बच्चों, तो हमारा राइट ऑप्शन क्या हो गया यहाँ पे, डी हो गया। ठीक है ना। तो हमारा ये क्वेश्चन कब आया था, NEET two thousand twenty two, यानी 2022 में आया हुआ प्रश्न है। ठीक है ना। ऐसा ही हम यहाँ पे अभी JEE में आया हुआ प्रश्न भी सॉल्व करेंगे। JEE आपके आया हुआ प्रश्न है, उन्नीस सौ चौरासी, nineteen eighty four, nineteen eighty four में आया हुआ था आपके जे डब्ल्यू एग्ज़ाम में, इसको आई I T कहते हैं आप। तो क्वेश्चन क्या था आपके, क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन आप बना सकते, क्लोरोबेंजीन आप निम्न की अभिक्रिया से बना सकते हैं, निम्न की अभिक्रिया से बना सकते हैं, बना सकते हैं। तो किस किस की अभिक्रिया से बना सकते हो? नंबर एक दे रखा है यहाँ पे, क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन आप एनिलीन से, सॉरी एनिलीन से निम्न की अभिक्रिया से बना सकते हैं, ठीक है ना, एनिलीन से। नंबर एक, नंबर एक यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी H C L. Number B option आपको दिया हुआ था cuprous chloride C U two C L two, और नंबर सी आपको ऑप्शन दिया हुआ था chlorine in C L two यानी क्लोरीन और इन प्रेजेंस यानी उपस्थिति किसकी, E L C L three, ये दे रखा है। और डी ऑप्शन आपके पास में दे रखा है नाइट्रस एसिड, नाइट्रस अम्ल, नाइट्रस अम्ल और heating by cuprous chloride, heating by cuprous chloride यानी गर्म करना है और गर्म और cuprous chloride C U two C L two, ठीक है ना। तो हमने अभी सैंडमेयर अभिक्रिया पढ़ी थी। सैंडमेयर अभिक्रिया में क्या पढ़ी थी कि सैंडमेयर अभिक्रिया में हमने जाना है कि एनिलीन की अभिक्रिया तो आप किससे कराए थे, nitrous N A N O two और एच सी एल, ये तो हो गया हमारे पास नाइट्रस एसिड। तो इससे हमारे पास बन गया था बेंजीन डायोजोनियम क्लोराइड। क्या बन गया था बच्चों, बेंजीन डायोजोनियम क्लोराइड। अब बेंजीन डायोजोनियम क्लोराइड जब बन चुका था बच्चों, तो उसके बाद में हमने क्या जाना इसमें, इसको हमने यहाँ पे क्यूप्रस हैलाइड से हीट किया था ना, C U two C L two से हीट किया था एच सी एल के अकॉर्डिंग, तो हमारे पास में बन गया था क्या, क्लोरोबेंजीन।
ठीक है ना। तो हमारे पास में ऑप्शन क्या आएगा, एनिलिन के साथ में नाइट्रस अम्ल, तो ये नाइट्रस अम्ल हो गया। उसके बाद में C U two C L two के साथ में हमने हीट कर दिया था एच सी एल के साथ, तो हमारा ऑप्शन क्या आएगा बच्चों, वहाँ पे डी ऑप्शन आएगा, ठीक है ना। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा, नाइट्रस अम्ल and C U two C L two, ठीक है ना। तो इस ऐसे ही हम NEET और JEE में आए हुए पिछले pyq सॉल्व करेंगे हर टॉपिक टू टॉपिक, ठीक है ना। तो आप इन क्वेश्चनों का लाभ उठाने के लिए प्रत्येक बच्चों को आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर कीजिए, ताकि पिछले NEET और JEE के concept to concept question answer समझ चुके हैं, ठीक है ना। तो okay, nice to meet you.